संज्ञा क्या है पढ़ा। अंग्रेजी में नाउन। नाउन के प्रकार पढ़े, नाउन के विभिन्न रूप पढ़े और नाउन की स्थिति क्या होती है ये भी जाना। एक वाक्य में नाउन के प्रकार पढ़ते हुए एक प्रकार हमने उस समय नहीं बताया था जो अब हम बता रहे हैं, क्योंकि वो स्वयं में नाउन नहीं है, बल्कि किसी अन्य शब्द भेद से उसे नाउन बनाया जाता है। आप सुनिए मैं क्या कह रहा हूं। ये जो प्रकार आज हम पढ़ने जा रहे हैं, अभी पढ़ने जा रहे हैं, ये प्रकार स्वयं में संज्ञा नहीं रहता। किसी शब्द भेद के किसी प्रकार से लेकर उसे संज्ञा बनाया जाता है। शब्द भेद मैंने बताया जो आठ तरीके के हैं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण और अन्य तीन इंटरजेक्शन, प्रीपोजिशन, कंजंक्शन आदि। ये जो आठ प्रकार हैं, इनमें से किसी एक प्रकार को संज्ञा के रूप में बदला जाता है और इसलिए ये संज्ञा है, लेकिन उस तरह की संज्ञा नहीं जिसका अध्ययन हमने पहले किया। It is not the same type of noun that we studied earlier. In their basic format itself, they are nouns, and what we studied was different types of nouns. We categorized those nouns into different categories. We did not convert any other, uh, sort of, uh, parts of speech into noun, no. But here now, what we are going to study is conversion of a particular part of a speech into noun. How do we do that? That's very interesting. And this use is very, very common and extremely easy too. So आपको ये सोच के घबराना नहीं चाहिए कि फिर संज्ञा कौन सी आ गई। ये बहुत सरल है, very easy to make. Hindi में जैसे हम कहते हैं गिरना एक सामान्य बात है, गिरना एक सामान्य बात है। गिरना क्या है यहां पे, थोड़ा सोचिए। गिरना का अर्थ तो वैसे क्रिया होता है, गिरना एक क्रिया है। अंग्रेजी में इसे कैसे बोलेंगे? तो जब अंग्रेजी में बोलते हैं तो थोड़ा सा रूप बदल जाता है। Let us see some example. Reading is his favourite pastime. Pastime मतलब खाली समय में समय गुजारने के लिए। Reading is his favourite pastime.
खाली समय के लिए मैं उस वह पढ़ना बहुत पसंद करता है। अब रीडिंग जो शब्द है रीड से बना है, और रीड क्या है? टू रीड मतलब पढ़ना, एक क्रिया है। टू रीड एक क्रिया है, एक वर्ब है, वर्ब है, एक क्रिया है, एक कार्य है, एक एक्शन है। उसमें हमने I N G लगा दिया, तो reading is his favourite pastime. अब यहाँ पे रीडिंग जो है वह क्रिया नहीं है, रीडिंग एक संज्ञा बन गई है। खेलना, खेलना उसका शौक है। Playing is his favourite hobby. Playing is his favourite hobby. His favourite hobby is to play, ये अलग है। और जब हम I N G लगाते हैं क्रिया में तो कुछ उसका रूपांतर हो जाता है, वह संज्ञा बन जाती है। हम ये भी देखते हैं कि यहाँ इसका प्रयोग क्रिया के कर्ता की तरह हुआ है। रीडिंग is his habit, क्रिया के कर्ता की तरह हुआ है, इसलिए ये क्या काम कर रहा है? संज्ञा का काम कर रहा है। कौन सा? रीडिंग। रीडिंग एक संज्ञा की तरह उपयोग हो रहा है, इसलिए ये जो संज्ञा है जो क्रिया से बनी है, this noun which is made out of verb is called क्रियावाचक संज्ञा और जिरंड। हिंदी में इसे कहते हैं क्रियावाचक संज्ञा। हिंदी में याद करना सरल है कि क्रिया से बनी हुई संज्ञा क्रियावाचक संज्ञा, जिसमें I N G लगा दिया जाए। लेकिन अंग्रेजी में उसे क्या बोलते हैं? Gerund, G E R U N D, very funny name, and because it is funny it is easy to remember. A gerund is a noun. A gerund is a noun. What noun? Verb noun. Verb noun is called a gerund. A noun which is made out of a verb by adding ing at the end, by suffixing ing. इसके कुछ और उदाहरण देखें gerund के। Playing cards is not allowed. Playing cards is not allowed. Card खेलना, ताश खेलना, ताश खेलना एक संज्ञा हो गई। I like reading poetry. I like reading poetry. He is fond of hoarding money. H O A R D, hoard करना मतलब इकट्ठा करना, जमा करना।
Hoarding money, he is fond of. Fond of मतलब शौकीन होना, शौक होना, fond. I am very fond of sweets, मुझे मिठाई का बहुत शौक है, fond of, fond. So he is very fond of hoarding money. I am very fond of postage stamps. कई लोगों की आदत होती है ना टिकट इकट्ठा करने की, पोस्टेज टिकट्स पोस्ट ऑफिस में जो मिलते हैं उनको पोस्टेज टिकट्स बोलते हैं, उनको इकट्ठा करने की कई लोगों की आदत होती। तो many people are fond of hoarding. ठीक है, बहुत सारे टिकट खरीद के रख लेते हैं। अब यहाँ जो आपने उपयोग देखा इसमें कुछ गौर करिए। जो पहला वाक्य था playing card is not allowed, उसमें क्रियावाचक संज्ञा का क्रिया क्या है, करता है संज्ञा, और दूसरे में संज्ञा की तरह क्रियावाचक कर्म है, क्रियावाचक संज्ञा क्रिया का कर्म है। I like reading what, poetry. Poetry क्या है, कर्म है। I like reading what, poetry. दूसरे शब्दों में संज्ञा की तरह क्रियावाचक संज्ञा क्रिया का कर्म है, किंतु क्रिया की तरह इसके साथ कर्म भी है और इसलिए क्रिया का भी कार्य करता है। और तीसरे वाक्य में प्रीपोजिशन, जैसे संज्ञा की तरह क्रियावाचक संज्ञा प्रीपोजिशन का उपयोग करता है, जैसे he is fond of, fond of hoarding money, hoarding money. ये तीनों में एक चीज आप देखिए इस वाक्य में, जो क्रिया है या जो जिसको मैं gerund कह रहा हूं यहां, पहले वाक्य में gerund हुआ प्लेइंग, दूसरे में gerund हुआ रीडिंग, तीसरे में gerund हुआ होर्डिंग। I am going, एक वाक्य लीजिए, I am going, इसमें गो के साथ I N G लगा है, लेकिन गो यहां पर क्रिया है, मैं जा रहा हूं, एक क्रिया बनी, और गोइंग के साथ एक हेल्पिंग वर्ब भी लगा हुआ है। वो क्या है हेल्पिंग वर्ब, जिसका जिक्र मैंने पूर्व में बार-बार किया है, is. They are eating, are क्या है, हेल्पिंग वर्ब है, वर्ब है हेल्पिंग वर्ब, टू बी का रूप है, हेल्पिंग वर्ब है, और आर किसके लिए लगा है, ईटिंग के लिए। ईटिंग मेन वर्ब और उसके लिए helping verb they are eating.
तो इन ये जो वाक्य मैंने बताया इसमें हेल्पिंग वर्ब होता है, लेकिन gerund के रूप में जिसका उपयोग कर रहे हैं, जिस क्रिया का, उसमें हेल्पिंग वर्ब नहीं होता, उस क्रिया के लिए हेल्पिंग वर्ब नहीं होता। gerund के रूप में, ट्राई टू अंडरस्टैंड, gerund के रूप में या क्रियावाचक संज्ञा के रूप में जिस क्रिया का हम उपयोग कर रहे हैं आईएनजी लगाकर, उसमें हेल्पिंग वर्ब नहीं आता। तो इसलिए बड़ा स्पष्ट हो जाता है समझना कि ये gerund है कि क्रिया है। gerund और क्रिया में अंतर क्या है? gerund के साथ कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं रहता। There is no helping verb attached to a gerund, attached to a क्रियावाचक संज्ञा। और जब क्रियावाचक, जब आईएनजी के साथ इज है, क्रिया के साथ इज है, आईएनजी है, वॉज है, वेयर है, आर है, एम है, उस स्थिति में थोड़ा देखिए कि ये gerund है कि क्रिया है। एक मैंने वाक्य बताया, he is fond of hoarding money. Is यहां है, राइट, लेकिन इज जो है वो किसका हेल्पिंग वर्ब है? किसका हेल्पिंग वर्ब है? होर्डिंग का है? नहीं, फॉन्ड ऑफ का है। फॉन्ड ऑफ है का शौकीन है, शौकीन होना। To be fond of, to be fond of एक क्रिया हो गई। टू बी फॉन्ड ऑफ मतलब शौकीन होना, उससे बना ही is fond of. लेकिन इफ यदि मैं he is fond of eating बोलता हूं तो ईटिंग के साथ क्या कोई हेल्पिंग वर्ब है? नहीं है। तो ईटिंग क्या हो गया? gerund हो गया। ईटिंग क्या हो गया? क्रियावाचक संज्ञा हो गया। In other words, it is rather simple to identify a gerund from a verb. Verb में यदि आईएनजी है तो उसके साथ हेल्पिंग वर्ब आएगा, या यदि कोई सा वर्ड आईएनजी के साथ समाप्त हो रहा है, कोई सा वर्ड किसी वर्ब में आईएनजी लगा है और यदि उस वर्ब के लिए हेल्पिंग वर्ब है तो वो वर्ब है, वह gerund नहीं है। और gerund क्या है? gerund verb ही है, आईएनजी लगा है, लेकिन कोई हेल्पिंग वर्ब उसका नहीं है। मैंने कई तरीके से आपको अब समझा दिया gerund और वर्ब में क्या अंतर है।
यहाँ देखिए, ये तीसरा वाक्य जो है he is fond of is आया है, पर इज़ किसके लिए आया है? होर्डिंग के लिए नहीं आया है। Is is not the helping verb for the verb hoarding. Is is helping verb for to be fond of. Fond of यानी शौकीन होना, इच्छा रखना, fond of, right? So this is the basic difference between gerund and verb. So what is the definition that we make out of it? What we understood after the whole thing and make a definition, परिभाषा क्या बनेगी? परिभाषा ये बनेगी कि gerund जो है वह क्रिया का वह रूप है, क्रिया का वह रूप है जिसके अंत में I N G आता है और संज्ञा क्रिया दोनों का काम करता है। मैं फिर से दोहरा दूँ, it is gerund is that form of verb which has ing as suffix and which works as both noun verb, noun as well as verb. Very clear? Because क्रियावाचक संज्ञा और क्रियार्थक संज्ञा दोनों संज्ञा और क्रिया का कार्य करते हैं, इसलिए दोनों समान हैं। क्रियावाचक संज्ञा और क्रियार्थक संज्ञा बहुत से वाक्यों में आ, हम इसका दो तरीके से उपयोग कर सकते हैं, कोई विशेष अंतर नहीं होता। जैसे teach him to swim, teach him to swim, एक तो ये हो गया क्रियार्थ क्रियार्थक संज्ञा, और दूसरा हो गया टीच हिम स्विमिंग। दोनों में कोई अंतर नहीं है, लेकिन एक को हम क्रिया के रूप में यूज कर रहे हैं और एक को संज्ञा के रूप में यूज कर रहे हैं। एक को हम क्रिया के रूप, क्रियावाचक संज्ञा के रूप में, और एक को क्रियार्थक संज्ञा के रूप में। Teach him to swim, teach him swimming. To give is better than to receive, to give is better than to receive. देना प्राप्त करने से बेहतर होता है, देना प्राप्त करने से बेहतर होता है। इसको दूसरे तरीके से gerund लगा के कैसे बोलेंगे? गिव को हम गिविंग कर दें और ऐसे ही रिसीव को रिसीविंग कर दें। Giving is better than receiving. अब ये इज किस आया हुआ है इसमें, तो आप फिर कहेंगे कि इज इसमें आया हुआ है तो इसका मतलब इसमें ये gerund नहीं है। इज किसके लिए आया है? इज जो आया है हेल्पिंग वर्ब, वो मेन वर्ब है, वाक्य पूरा करने के लिए है। It is a main verb by itself. Giving is better than receiving. देना लेने से ज्यादा अच्छा होता है। इज जो है वह ना गिविंग के लिए है, न गिविंग का हेल्पिंग वर्ब है और न ही रिसीविंग का हेल्पिंग वर्ब है, वह स्वयं एक मेन वर्ब का काम कर रहा। टू बी मेन वर्ब भी है और टू बी हेल्पिंग वर्ब भी होता है, तो यहाँ पर मेन वर्ब का काम कर रहा। To see is to believe, to see is to believe. दूसरा इसको gerund के रूप में बोलें, seeing is believing, seeing is believing. अब इज फिर यहाँ आया, आप कहेंगे आपने तो बताया इज नहीं होता है gerund में। यहाँ पे बच्चों बार बार समझिए, इज जो है वह मेन वर्ब है, वो है के लिए आया है अलग से, क्योंकि है के बिना वाक्य पूरा नहीं हो रहा है। एक वाक्य तभी पूरा होता है जब उसमें एक क्रिया हो। सीइंग क्रिया नहीं है, वो संज्ञा है। बिलीविंग क्रिया नहीं है, वह संज्ञा है। तो क्रिया क्या है? इज क्रिया है, मेन वर्ब हो गया। टू बी का मेन फॉर्म, टू बी का मेन वर्ब बन गया है, right? To be has become main verb here and so seeing is believing. तो अब इसको आप देखने की कोशिश करिए, is, was, were, are, am, ये सब किस रूप में लिए गए हैं, मेन वर्ब के रूप में या हेल्पिंग वर्ब के रूप में? If they are used as helping verb along with a verb for ing with ing, then it's not a gerund. But if it is used independently as main verb, then ing, verb ending with ing are usually gerund. Look at, let us look at another form of gerund. Gerund also has some types. There is one called compound gerund. Compound gerund क्या है? They were charged with having sheltered. They were charged with having sheltered criminals. Charge करना मतलब आरोप लगना, शेल्टर देना मतलब शरण देना, शेल्टर मतलब शरण, टू गिव शेल्टर शरण देना, क्रिमिनल माने अपराधी। They were charged with having sheltered. अब देखिए इसमें कहाँ पर I N G लगा है? हैविंग में। हैविंग जो है वह एक कंपाउंड gerund का काम कर रहा है। संयुक्त क्रियावाचक संज्ञा का रूप हैव और बी के क्रियावाचक संज्ञा से बनाया गया। Have to be, मैंने बताया आपको टू बी के विभिन्न रूप is, are, were, was, am etcetera. तो उसी तरह यहाँ पर have, had, had भी gerund का काम करते हैं यदि उसमें I N G लग जाए। Having gone, having gone he did not come back.
Having got annoyed, he did not speak. Having got annoyed, having क्या हुआ? संज्ञा हो गया। कैसा संज्ञा? क्रिया से बनी हुई संज्ञा। क्रियावाचक संज्ञा को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? gerund. यहाँ पे हैविंग के साथ कोई is was नहीं है, ये देख लीजिए। So this is called compound. ये सिंपल नहीं है, gerund में थोड़ा सा ऊपरी, ऊपर के स्तर का है, इसलिए कंपाउंड कहलाता। अब आगे देखिए, और क्रियावाचक संज्ञा और क्रियावाचक संज्ञा और वर्तमान काल का जो कृदंत होता है उसमें आईएनजी आता है। अतः इसे ऐसा समझो कि gerund और क्रिया का कार्य करती है, क्रियावाचक संज्ञा जो है वो gerund का कार्य भी करती है और उसके साथ ही क्रिया का कार्य करती है, इसलिए हम इसे कहते हैं verbal pronoun, verbal noun. He is fond of playing cricket. Playing खेलना भी बता रहा है, संज्ञा भी बता रहा है। The old man was tired of walking, थक जाना, वॉकिंग क्रिया भी बता रहा है, संज्ञा भी बता रहा है। So these are all gerund. So I think you have understood what is a gerund by now and example. And gerund, the use of gerund makes your sentence formation smaller. Gerund का फायदा क्या है? वाक्य को छोटा बना देता है, कम्युनिकेशन सरल कर देता है। I am coming, एक वाक्य हो गया। His coming was a problem, उसका आना एक समस्या हो गई। यहाँ आना जो है वह gerund हो गया, उसका आना एक समस्या हो गई। Right? So this is the difference between gerund and verb. Now little more, little further on gerund. देखो, संयुक्त संज्ञा एक शब्द होता है, जॉइंट नाउन्स, नाउन्स जो जॉइंट हैं, कनेक्टेड हैं। नाउन तो एक शब्द होता है, लेकिन ऐसे भी उदाहरण हैं जहां gerund का, gerund को हम एक नाउन से जोड़ देते हैं और एक नया अर्थ निकल आता है। वॉकिंग is good exercise, यहाँ वॉकिंग क्या है? Gerund. I am walking, यहाँ पर वॉकिंग क्या है? मैं चल रहा हूँ, क्रिया है। और वॉकिंग is good exercise, वहाँ वॉकिंग चलना होगा। उसको हम दूसरा भी बोल, to walk is good exercise, क्रियात्मक संज्ञा, to walk is good exercise. तो उसको I N G लगा के बोलने तो जल्दी हो जाता है, बोलने में स्मूथ होता है। वॉकिंग is good exercise, ये हो गया gerund. अब यदि मैं वॉकिंग के साथ एक नाउन जोड़ दूं तो उसका दूसरा अर्थ निकल आता है, वॉकिंग स्टिक। वॉकिंग स्टिक मतलब क्या होता है? छड़ी जिसको लेकर चलते हैं।
तो वॉकिंग एक gerund हो गया, मतलब नाउन है, और स्टिक छड़ी वो भी नाउन है, तो ये संयुक्त संज्ञा हो गई। फ्राइंग पैन, फ्राइंग पैन मतलब क्या होता है? जिसमें हम फ्राई करते हैं, वो प्लेट जिसको बर्तन के ऊपर, बर्नर के ऊपर रख कर कुछ चीज़ फ्राई करते हैं, तलते हैं, तो उसको फ्राइंग पैन बोलते हैं, तलने की चीज़, तलने का बर्तन। फ्राइंग gerund है, क्रिया नहीं है, gerund है। फ्राइंग पैन बर्तन, तलने वाला बर्तन, चलने वाली छड़ी, वॉकिंग स्टिक, चलने वाली छड़ी। उसके बाद writing table, this is my writing table, this is my table for me to write, I write on this table. तो उसको हम शॉर्ट में क्या बोलेंगे? This is my writing table, right? So writing gerund, table noun, both noun combined together to form what is known as संयुक्त संज्ञा, compound noun, right? Walking stick, frying pan, hunting deer, ये सब क्या हो गया? क्रियावाचक संज्ञा, gerund कहलाए। A stick of walking, a stick for walking हो गया। वॉकिंग स्टिक मतलब a stick for walking, a pan for frying, a stick, या तीसरा है writing table, a table for writing. For का उपयोग, उसको हमने शॉर्ट कर दिया, फॉर हटा दिया। This is my table for writing, ऐसा बोलने के बदले हम कहते हैं this is my writing table, this is my table for writing. वहाँ पे राइटिंग क्या है? gerund है, लेकिन सेंटेंस लंबा है। उसको हम यदि जॉइंट कंपाउंड नाउन करें तो हो जाएगा this is my writing table, बहुत छोटा वाक्य। और कम्युनिकेशन इंग्लिश में या लिखते समय भी समय बचाने के लिए we use this. This is very perfect English. Okay, now see again, दो वाक्य देखो। I hope you will excuse my leaving early. I hope you will excuse my leaving early, and I hope you will excuse me leaving early. दोनों अंतर वाक्य देख लीजिए, दोनों वाक्य करेक्ट हैं, दोनों वाक्य करेक्ट हैं। हम दोनों रूप में इसका प्रयोग कर सकते हैं। और दोनों में देखिए gerund कहाँ आ रहा है, लीविंग, दोनों में जो my leaving early, me leaving early, एक में वो पॉजेसिव केस हो गया, एक में वो ऑब्जेक्टिव केस हो गया। कर्म कारक है और दूसरे में संबंध कारक है, पॉजेसिव केस, जिसका जिक्र मैं पहले कर चुका हूं। In case of doubt you can refer to that again कि ये कारक क्या है। But right now I focus on these two types of sentences and tell you that both are correct in their own way. One is karma karak and other is sambandha karak. I hope you will excuse my leaving early. मुझे विश्वास है कि आप मुझे जल्दी जाना है, आप मुझे माफ़ करेंगे, मैं जल्दी जा रहा हूँ। दूसरे में भी क्या है, I hope you will excuse me leaving early. मुझे माफ़ कर दोगे कि मैं जल्दी जा रहा हूँ, उम्मीद है आप मुझे माफ़ कर देंगे, मुझे अनुमति देंगे। Okay, so this is how the gerunds are formed, and gerund is, uh, is an excellent way of simple English. सरल अंग्रेजी बोलने के लिए gerund बहुत, आ, काम में आता है, बहुत उपयोग होता है। Hope in grammar you have understood different parts of a speech, starting with noun, then adjective, then verb, and also pronoun. We have also done gerund and learned the use of all of these in our day-to-day communication. ये जितने भी जो वाक्य होते हैं ये बिना क्रिया के पूरे नहीं होते। No sentence is complete without a verb. भाई जिस वाक्य में क्रिया ही नहीं है तो वो वाक्य का कोई अर्थ नहीं निकलेगा, अधूरा रहेगा। कई बार अधूरे वाक्य किसी और रूप में उनका उपयोग होता है, तब वो फ्रेज कहलाते हैं, तब वो कभी-कभी क्लॉज भी बनते हैं। लेकिन यहाँ पर हम जो बात कर रहे हैं, हम ये जो क-, बात करेंगे कि क्रियाएं कितनी महत्वपूर्ण है, ये तो हम जान गए। बिना क्रियाओं के कोई वाक्य पूरा नहीं होता, और क्रिया पे ऑलरेडी लॉन्ग लेसन पहले आपने देख लिया है। Now I will come to only small part of it regarding क्रियाएं, रिगार्डिंग वर्ब्स। वर्ब जो होते हैं नियमित और अनियमित दो टाइप के होते हैं, नियमित और अनियमित। जैसे gerund को मैंने कहा बहुत सरल है और आपको भी लगा होगा कि वास्तव में बहुत सरल था समझना, ऐसे ही रेगुलर और इरेगुलर वर्ब को भी समझना सरल है, कोई कठिनाई नहीं होनी चाहिए इसमें।
Regular verb और irregular verb, these are two, नियमित और अनियमित। रेगुलर वर्ब क्या है? ऐसी सारी क्रियाएँ अंग्रेजी में जिसमें सेकंड फॉर्म में या भूतकाल में जिसको हम कहते हैं उसमें ईडी जोड़ दो, और ऐसे ही आखिरी थर्ड फॉर्म में उसमें भी ईडी जोड़ दो। तो यदि तीन फॉर्म है जिसे मैंने V1, V2 और V3 कहा था, present tense, past tense and past participle, you must remember. You can have a look at the video on tense also before you proceed with this lesson on verb, irregular and regular verb. So you can have a better understanding of what I am teaching right now. Present tense, walk. Past tense, walked. Past participle, walked. Present tense, laugh. Past tense, laughed. Past participle, laughed. इसे हम ये भी कहते हैं प्रेजेंट टेंस के बदले V one paint, V two painted, V three painted. Paint, painted, painted, walk, walked, walked, laugh, laughed, laughed, talk, talked, talked. जिसमें ईडी लग जाता है दोनों दूसरे फॉर्म में, वो रेगुलर वर्ब होता है। बहुत सरल परिभाषा। रेगुलर वर्ब में ईडी जोड़ दो और यदि वो सही है, रेगुलर वर्ब वो वर्ब कहलाते हैं जिसमें ईडी जोड़ने से भूतकाल और पास्ट पार्टिसिपल बन जाता है, they are called regular या नियमित वर्ब। अब इरेगुलर वर्ब ठीक इसका उल्टा। इरेगुलर वर्ब जैसा शब्द से ही स्पष्ट है, ईडी जोड़ने से काम नहीं बनता, कुछ और इसमें होता है। वो जो कुछ और होता है वो अनियमित है, कोई इसके रूल्स नहीं है, कैसे होगा इसका कोई नियम नहीं है। जैसे नियमित में नियम है ना, ईडी जोड़ दीजिए, ईडी जोड़ दीजिए दोनों में, लेकिन अनियमित में कोई नियम नहीं है। ऐसे वर्ब जिसके सेकंड और थर्ड फॉर्म में कोई नियम नहीं है, कि उसको बनाने के कोई नियम नहीं है, स्टैंडर्ड लॉज नहीं है, उनको अनियमित वर्ब कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मूल रूप जो है बेस फॉर्म सिट, सिट का दूसरा रूप क्या है? सैट, और तीसरा रूप क्या है? सैट। सिट, सैट, सैट। एक और शब्द देखिए, रिंग बजाना, बजना, रिंग, रैंग, रंग। पहले में क्या हुआ था? सिट, सैट, सैट हो गया, दो बार सैट आया। दूसरे में तीनों ही अलग अलग है, रिंग, रैंग, रंग। तीसरे में कम, केम, कम। तीसरे में और फनी हो गया। पहला और तीसरा एक जैसा है।
और चौथा देखिए, तीनों एक ही है, कट कट कट। ये जो चारों वर्ब है, इसमें कोई नियम लागू नहीं होता। जैसा मैंने पहला नियम बनाया कि बहुत सारे वर्ब में केवल ईडी और ईडी जोड़ दें तो वो तीनों फॉर्म आ जाते हैं और वो वर्ब नियमित कहलाते हैं। लेकिन ऐसे बहुत सारे वर्ब हैं जिसमें कोई नियम नहीं है, बड़े अनियमित हैं वो। कभी पहला और तीसरा एक जैसा दिखता है, कभी पहला और दूसरा एक जैसा है, कभी तीनों ही अलग अलग हैं और कभी तीनों ही रूप एक हैं। तो अनियमित क्रियाएँ इनको कहते हैं, इरेगुलर वर्ब। जिनको तीनों रूप एक जैसे हैं वो एक हो गया कट कट कट। जिनके तीनों रूप में से दो एक जैसे हैं जैसे सिट सैट सैट, और जिनके तीनों रूप भिन्न हैं जैसे रिंग रैंग रंग। तो तीन प्रकार के अनियमित क्रियाएँ होती हैं। अनियमित क्रियाएँ कितने प्रकार की? तीन प्रकार की। और नियमित क्रियाएँ कितने प्रकार की? एक ही प्रकार की। तो ये नियमित क्रियाएँ और अनियमित क्रियाओं के बारे में आपको एक जानकारी मिली। जिसमें तीनों रूप समान हैं, अनियमित क्रियाओं में जिसमें तीनों रूप समान हैं, थोड़ा चार शब्द और देख लें कौन कौन से हैं। कॉस्ट कॉस्ट कॉस्ट, कीमत होना। Cost cost cost. Cut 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 तो आपने पढ़ा ही है। अगला है पुट पुट पुट। पुट माने रखना। रीड रीड रीड, लेकिन उसका उच्चारण बदल जाता है। यहाँ पर थोड़ा सा अलग ये है, रीड रीड रीड, स्पेलिंग एक ही है पर रीड रेड रेड, स्पेलिंग एक ही रहेगी, उच्चारण थोड़ा बदल जाता। ऐसे ही शट शट शट, बंद करना। Shut shut shut. Split split split, split माने तोड़ना, अलग अलग करना, दो भागों में बांट देना, स्प्लिट करना यानी बांट देना, अलग अलग कर देना। तो split split split, base form में, पास्ट टेंस में और पास्ट पार्टिसिपल में तीनों में एक ही रूप आपने देखा ये पाँच छः वर्ब्स में, ऐसे ही करीब तीस चालीस वर्ब और हैं। और ऐसा नहीं है कि आपको याद करना है कौन से वर्ब इस कैटेगरी के, कौन से इस, नो, ये प्रैक्टिस से आएगा, याद रखिए। ये याद करने की चीज़ नहीं, प्रैक्टिस से आएगा, अभ्यास से आएगा। और न ही कोई स्टैंडर्ड नियम है कि कौन से वर्ब तीनों एक जैसे होंगे, कौन से वर्ब में दो एक जैसा होगा, कोई नियम भी नहीं। अब जैसे देखिए दूसरा, जिसमें दो रूप समान है, अनियमित वर्ब, अनियमित क्रिया जिसमें दो रूप समान है, बीट बीट बीटन।
बीट माने मारना, पीटना। Beat beat beaten. Bend bent bent. Bend माने मोड़ना, बेंट माने मोड़ दिया। Bend bent bent. Bent bent दो बार आया, दो रूप समान होगा। बीट बीट बीटन में पहले दो रूप समान है। बिकम बिकेम बिकम, पहला और तीसरा समान है। एक में पहले दो रूप समान, दूसरे में पहला और तीसरा रूप समान, और एक में दूसरा और तीसरा रूप समान। ऐसे भी बहुत सारे वर्ब हैं जिनकी संख्या काफ़ी ज़्यादा है। आप अभ्यास से जानेंगे कि कौन से रूप, कौन से वर्ब अनियमित हैं और कौन से वर्ब में दो समान हैं, कौन से वर्ब में तीनों अलग अलग हैं, कौन से वर्ब में तीनों एक जैसे हैं। अनियमित क्रिया में तीन प्रकार बताए थे। दो प्रकार के उदाहरण मैंने आपको बता दिए, पाँच पाँच छः छः। अब तीसरा प्रकार क्या है जिसमें तीनों ही रूप अलग हैं। पहला क्या था जिसमें तीनों रूप एक हैं, अनियमित में। अनियमित में तीनों रूप एक हैं, वो पहला प्रकार था, कट कट कट। अनियमित में दो रूप एक ही हैं, bend bent bent, come came come. और एक तीसरा है जिसमें तीनों ही रूप अलग अलग हैं। सबसे सरल वर्ब क्रिया जिसके तीनों रूप अलग हैं वह है गो वेंट गॉन, जो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। गो पास्ट हो गया वेंट और पास्ट पार्टिसिपल हो गया गॉन, तीनों ही रूप अलग हैं। बी, बी प्रेजेंट है, पास्ट में हो गया वॉज वेयर और पास्ट पार्टिसिपल हो गया बीन। बिगिन शुरू करना, begin began begun, run ran run, do did done, eat ate eaten, उसके बाद fall fell fallen, fly flew flown, forget forgot forgotten, forgive forgave forgiven. कितने सारे शब्द हैं जिसके तीनों ही रूप भिन्न हैं। ये भी अभ्यास से ही आएगा। यहाँ पे सूची पूरी लंबी देना इम्प्रॉपर होगा, उचित नहीं होगा। आपको स्वयं अभ्यास करना होगा कि हर वर्ब का दूसरा और तीसरा फॉर्म क्या है और कौन सा अनियमित है, कौन सा नियमित है। अनियमित में जो तीन श्रेणियां हैं उसमें कौन सी श्रेणी में कौन सा वर्ब आता है, राइट। जैसे gerund आपकी अंग्रेजी को बढ़िया बनाता है, gerund आपकी अंग्रेजी को सरल बनाता है। gerund मतलब क्रियावाचक संज्ञा। उसी तरह ये जो क्रियाएँ हैं, इन क्रियाओं के कुछ दो रूप भी हैं और इन रूपों को देखेंगे तो बड़ा रोचक लगेगा आपको। उदाहरण के लिए ड्रिंक, ड्रंक, ड्रंक, लेकिन इसके दो रूप हैं तीसरे फॉर्म के, drunken, drink, drank, drunken, melt, melted, molten, melt, melted, molten. अब यह मेल्ट, मेल्टेड, मेल्टेड होता है, लेकिन मोल्टन भी है। प्रूव, प्रूव्ड, प्रूवन, वैसे है prove, proved, proved. Shave, shaved, shaved, लेकिन शेव्ड जो तीसरा है उसमें शेवन भी लिख सकते हैं, शेवन। सिंक, सैंक, संक, मतलब पास्ट पार्टिसिपल के दो रूप हैं। कुछ ऐसे वर्ब्स हैं जिसमें पास्ट पार्टिसिपल के दो रूप हैं और अधिकतर जो दूसरा रूप है उसमें ई एन जोड़ दो, मोल्टन, प्रूवन, श्रंक, श्रंक, श्रंकन, संकन, ये ई एन जोड़ दीजिए उसके पास्ट पार्टिसिपल के रूप में, sunk E N, shrink, shrunken, shrunken, etcetera etcetera. ऐसा क्यों होता? तुलना करो, देखिए, he has drunk liquor, he has drunk liquor, उसने शराब पी है। A drunken soldier, a drunken soldier, पिया हुआ सिपाही, पिया हुआ सैनिक, सोल्जर यानी सैनिक, पिया हुआ के लिए ड्रंकन, वहां पे ड्रिंकिंग सोल्जर नहीं, drunken soldier, third form, drink, drank, drunk, a drunk soldier हम नहीं बोलेंगे, हम क्या बोलेंगे, drunken soldier. In other word, there are few verbs whose third form, that is past participle form, has two variations. And the second one is normally you add up en to it, you suffix en. The iron has melted, the iron has melted, लोहा पिघल गया है, पिघला हुआ लोहा, मोल्टन आयरन, मोल्टन आयरन, पिघला हुआ लोहा। मोल्टेड आयरन भी आप बोल सकते हैं, पर सामान्य अंग्रेजी में इसे मोल्टन आयरन बोलते हैं। He has proved it, he has proved it. गणित में होता है ना, आखिरी में लिखते हैं आप लोग, he has proved, it is proved. उसी को दूसरे तरीके से बोल सकते हैं प्रूवन फैक्ट।
Proven third part past participle है। वैसे तो पास्ट पार्टिसिपल प्रूव्ड है, लेकिन ई एन जोड़ दीजिए, फ़र्स्ट फॉर्म में ई एन जोड़ना, और याद रखिएगा फ़र्स्ट फॉर्म में ई एन जोड़ना। Similarly he has shaved, he has shaved off his beard, shaven, clean shaven man. I am a clean shaven man, बिल्कुल साफ मैंने दाढ़ी बनाई है, उड़ाया। क्लीन शेवन, क्लीन शेव्ड नहीं, क्लीन शेवन। ये एक बड़ा अच्छा उपयोग है अंग्रेजी के लिए, और इसके लिए भी कोई नियम नहीं है, कोई स्टैंडर्ड लॉ नहीं है जिसको आप दिमाग में रखें और उसके अनुसार ई एन लगाते चले जाएं। But again this will come with the practice, and the louder you practice the better it is. जितनी जोरों से इन तीनों रूपों को आप बोलेंगे उतनी ही जल्दी आपको ये आपके दिमाग में जज्ब हो जाएगा, एक तरीके से रग में कंठस्थ हो जाएगा। He has drunk liquor, a drunken soldier, a molten iron, a clean shaven man, a sunken ship, sunken cheek. Cheek माने गाल। कई लोगों के गाल अंदर धंसे रहते हैं, धंसे गाल को क्या बोलेंगे? संकन चीक, अंदर धंसा हुआ, डूबा हुआ। वैसे तो सिंक का अर्थ होता है डूबना, पर संकन चीक मतलब चीक जो डूब गया है, अंदर घुस गया है। This boy has a sunken cheek, right? So sunken, E N आप जोड़ रहे हैं, right? So this is another understanding, and with that I think you should be able to understand gerund and followed by the use this way of अनियमित क्रिया। क्रिया उसके दो प्रकार, नियमित अनियमित, और अनियमित के तीन प्रकार। और we have done few examples to make you understand what we mean by three types of irregular verb, what we mean by regular verb, and certain basic understanding of irregular verbs, how they are made. And the last one which I told you is interesting, that is how to make adjective out of it. They are made adjective. Prove का जो proven वो adjective बना, सिंक का सिंक, संकन एडजेक्टिव बना। कैसा गाल? दबा हुआ गाल। कैसा चेहरा? शेवन चेहरा। कैसी सच्चाई? प्रूवन फैक्ट, साबित हुई सच्चाई।